दिल्ली में पानी की जबरदस्त किलत के बीच अब जल मंत्री आतिशी ने हर्याना के सामने हाथ जोड़कर दिल्ली वालों को पानी देने की अपील की है आतिशी ने हाथ जोड़कर हर्याना सरकार से कहा है कि दिल्ली वालों का जीवन आपके हाथ में है दिल्ली की जल मंतरी आथशे ने कहा कि वजीराबाद बैराज से कई वाटर ट्रीटमेंट पान को पानी भेजा आता है लेकिन वजीराबाद बैराज में पानी नहीं छोड़ा जा रहा है वाटर लेवर काफी नीचे आ गया है जिसकी वज़ा से नदी का तल दिख रहा है दिल्ली वालों की पानी की सपलाए ही कम हो रही है क्योंकि यमना से पानी वाटर ट्रीटमेंट प्लांट में जाता है water treatment plant से जो पानी साफ होके हमारे दिल्ली के अलग-लग हिस्सों में जाता है अगर water treatment plant में पानी नहीं जा रहा तो वहां से supply का पानी पूरा कैसे पहुँच सकता है मैं तो बस हर्याना सरकार के सामने हाथ जोड़ सकती हूँ कि आज दिल्ली वालों का जीवन उनके हाथ में है दिल्ली वाले बहुत परिशान है लेकिन जब तक हर्याना यमना में पानी नहीं छोड़ेगी तब तक दिल्ली वालों को राहत नहीं मिलेगी वहीं आजशी के आरोपों को हर्याना के मुखमंत्री ने कहा कि हम दिल्ली को परियाद पानी दे रहे हैं साथ ही मुखमंत्री सैने निकाहा कि वो दिल्ली में दस साल से सत्ता में है उन्हें पानी के बटवारे के बारे में सोचना ता ही है था वे जूटे आरोप लगा रहे हैं कि हम पानी कम दे रहे हैं हम उनको पूरा पानी दे रहे हैं प्रंतु मैं यह कहना चाहूंगा कि आपने गिरेबहान में जांके जो उन्होंने वैदे जनता के साथ किये थे उसकी तरफ तो उनका ध्यान नहीं है बहश्टा चार की उपर जादा उनकी नजरें टिकी हुई है बहश्टा चार से नजरें क वहां पर काम कर रहे हैं उसका डिस्क्रिबिशन ठीक चला जाए उसकी तरफ तो काम नहीं किया जुटा रोप लगा करके कि पानी कम दे रहे हैं अरे पानी तो जितना हम पहले दे रहे थे उससे स्वाया पानी देने का काम कर रहे हैं दिल्ली के लोग हमारे समानिय वो पूरिया, बरहस्ता चार के अंदर लीपत रहे हैं मैं वहां के लोकों को कहूंगा कि ऐसे लोकों के इस चेरे से नकाब उतारने का कारव आमाधिपाडि सरकार की मंतरिय आज़ी पहले भी आरोब लगा चुकी है कि हर्याना सरकार यावना नदी में पानी नहीं छोड़ रही है जिसकी वज़ा से दिल्ली में पानी की भारी किल्लत है और एक बार फिर अच्छी ने हर्याना पर पानी नहीं छोड़ने का आरोप लगाया है फिलाल इसकबर में इतना ही बाकी अपडेट लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ